बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to AL-HAMD Dynamic World. I am Ali Hasan, your physics instructor. Students, आज का हमारा टॉपिक नेचुरल रेडियो एक्टिविटी के हवाले से है। ये फिनोमिनन 1896 में हेनरी बेकरल ने एक्सीडेंटली डिस्कवर किया। कैसे डिस्कवर किया? वो यूरेनियम सॉल्ट क्रिस्टल्स के साथ जो है वो कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहा था और काम करते हुए उसने क्या किया कि अपने इन यूरेनियम सॉल्ट क्रिस्टल्स को अपने ड्रॉर में रखा। जब ड्रॉर में से उसने वापस निकाला इन क्रिस्टल्स को तो उसने देखा कि उसकी जो फोटोग्राफिक प्लेट थी जो कि उसके ड्रॉर में मौजूद थी वो डार्कन हो चुकी थी। अब उसने जो है वो ये बात जो है वो यहाँ से डिराइव की कि हमारे पास जो यूरेनियम सॉल्ट क्रिस्टल्स हैं उनमें से कुछ इनविजिबल रेडिएशंस निकलती हैं और उन इनविजिबल रेडिएशंस की वजह से क्या हुआ है, फोटोग्राफिक प्लेट जो है वो डैमेज हो गई है, ख़राब हो गई है या डार्कन हो गई है। अब ये जो हेनरी बेकरल ने प्रोसेस जो है वो ऑब्जर्व किया था या डिस्कवर किया था, इसने इस प्रोसेस को किसी किस्म का नाम नहीं दिया। तो इसको जो नाम जो कि रेडियो एक्टिविटी है वो किसने दिया था, वो एक फीमेल फिजिसिस्ट हैं जिनका नाम है मैरी क्यूरी। मैरी क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी का नाम दिया इसको। मैरी क्यूरी और उसके हस्बैंड पेरी क्यूरी जो है वो उनका बहुत ज़्यादा जो है वो काम है रेडियो एक्टिविटी और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के हवाले से। तो जो मैरी क्यूरी थी और उनके हस्बैंड जो पेरी थी, पेरी थे, पेरी क्यूरी, इन्होंने जो है वो जब ये काम किया तो इनका काम जो है वो स्पेशली जो है वो जब रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के हवाले से था तो इन्होंने दो तरह के जो है वो मुख्तलिफ जो है वो एलिमेंट्स डिस्कवर किए। एक जो है वो एलिमेंट था पोलोनियम, ये भी एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है यानी कि ये भी रेडिएशन एमिट करता है, और दूसरा जो है वो रेडियम, रेडियम भी जो है वो एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है और ये भी जो है वो रेडिएशन एमिट करता है। तो अब हम जब नेचुरल रेडियो एक्टिविटी की डेफिनेशन करते हैं तो नेचुरल रेडियो एक्टिविटी की डेफिनेशन क्या है? The spontaneous emission of radiation by unstable nuclei, यानी कि ऐसे न्यूक्लियाई जो कि अनस्टेबल होते हैं, यानी कि वो रेडिएशन एमिट करते रहते हैं और रेडिएशन एमिट करने की वजह से एक एलिमेंट से एक न्यूक्लियाई से दूसरे न्यूक्लियाई में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस रेडियो एक्टिविटी कहलाता है। और ऐसे एलिमेंट्स जो कि ये प्रोसेस जो है वो शो करते हैं, ऐसे एलिमेंट्स को हम क्या कहते हैं, ऐसे एलिमेंट्स जो हैं वो कहलाते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स। तो ये जो हमारे पास रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो हैं वो नेचुरल प्रोसेस जो है वो शो करते हैं रेडियो एक्टिविटी का। अब हमारे पास जब ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो हैं वो रेडियो एक्टिविटी का प्रोसेस करते हैं तो ये तीन तरह की जो है वो हमारे पास रेडिएशंस को एमिट आउट करते हैं। वो तीन तरह की रेडिएशन कौन कौन सी है? एक जो है वो हमारे पास अल्फ़ा पार्टिकल्स होते हैं जो कि एमिट आउट होते हैं। इसी तरह दूसरे हमारे पास जो है वो बीटा पार्टिकल्स होते हैं जो कि एमिट आउट होते हैं, और तीसरा हमारे पास जो है वो गैमा रेज जो हैं वो एमिट आउट होती हैं। तो ये तीन तरह की जो रेडिएशंस हैं या तीन तरह के जो हमारे पास पार्टिकल्स हैं जो कि एमिट आउट होते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट से रेडियो एक्टिविटी की वजह से, इनको हमने जो है वो with the help of magnetic field जो है वो स्टडी किया। इन तीनों को हमने जो है वो क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड में से पास करवाया। तो जब मैग्नेटिक फील्ड में से पास करवाया तो मैग्नेटिक फील्ड में से पास करवाने के बाद हमें क्या पता चला, हमें ये पता चला कि हमारे पास जो हमारे अल्फा पार्टिकल्स हैं, अल्फा पार्टिकल्स जो हैं वो क्या हैं, अल्फा पार्टिकल्स जो हैं वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है और ये स्पेसिफिकली हीलियम न्यूक्लियाई हैं, यानी कि जिस तरह का हमारा हीलियम न्यूक्लियाई होता है उसी तरह के अल्फा पार्टिकल होते हैं। बीटा पार्टिकल के बारे में हमें पता चला कि ये नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल हैं और गैमा रेडिएशन के बारे में हमें पता चला कि ये न्यूट्रल जो है वो रेडिएशन हैं, इनके ऊपर किसी किस्म का चार्ज नहीं होता, ना ही इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है और ना ही इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। और ये जो हमारे पास अल्फा, बीटा और गैमा रेडिएशन एमिट आउट होती है, ये जब एमिट आउट होती हैं तो एमिट आउट होने के बाद जो है वो अगर ये किसी गैस में से पास ऑन करती हैं, किसी गैस में से गुजरती हैं, तो उसको जो है वो आयनाइज कर देती हैं, यानी कि उसको जो है वो आयनाइजेशन के प्रोसेस के थ्रू उसके पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस को अलग अलग कर देती हैं। तो ये हमारे पास जो है वो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के साथ साथ जो है वो रेडियो एक्टिव रेडिएशंस का जो है वो फिनोमिना है। अब हम जो है वो डिस्कस करेंगे बैकग्राउंड रेडिएशंस के हवाले से। अब बैकग्राउंड रेडिएशंस की जब बात कर रहे हैं तो बाय नेम हमें पता चल रहा है कि बैकग्राउंड रेडिएशंस ऐसी रेडिएशंस हैं जो कि बैकग्राउंड में मौजूद है। अब जब ये बैकग्राउंड रेडिएशंस हैं तो ये बैकग्राउंड रेडिएशंस जो हैं वो हमारी एटमॉस्फेयर का हिस्सा हैं, और जब ये एटमॉस्फेयर का हिस्सा है तो एटमॉस्फेयर में कहाँ से आई ये बैकग्राउंड रेडिएशन? ये एटमॉस्फेयर के अंदर मुख्तलिफ तरह के ट्रेस एलिमेंट्स मौजूद हैं जो कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। तो ट्रेस एलिमेंट का मतलब है बहुत माइन्यूट अमाउंट में जो है वो हमारी एनवायरनमेंट में, हमारी एनवायरनमेंट और एटमॉस्फेयर में ये जो है वो एलिमेंट्स मौजूद हैं जो कि रेडियो एक्टिविटी का प्रोसेस करते हैं, और उनकी वजह से जो रेडिएशन एमिट आउट होती हैं वो रेडिएशन जो हैं वो क्या कहलाती हैं, बैकग्राउंड रेडिएशन। अब इनको बैकग्राउंड इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इन रेडिएशंस की वजह से ह्यूमन लाइफ के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता, यानी कि हम जो है वो इनसे सेफ रहते हैं या इनका जो है वो कोई स्पेसिफिक इफेक्ट नहीं होता ह्यूमन लाइफ पे, या इसी तरह जो है वो हमारी एटमॉस्फेयर पे, हमारी एनवायरनमेंट पे। तो इस वजह से हम जो है वो इनको बैकग्राउंड रेडिएशन बोलते हैं। इसके साथ साथ हम जो है वो कॉस्मिक रेडिएशंस के बारे में जो है वो डिस्कस करेंगे। कॉस्मिक रेडिएशन जिस तरह बाय नेम आपको पता चल रहा है कि ये ऐसी रेडिएशन हैं जो कि रिसीव होती हैं आउटर स्पेस से। आउटर स्पेस का मतलब क्या है? आउटर स्पेस का मतलब ये है कि जो हमारा स्पेस मौजूद है अर्थ के बाहर, वहाँ से जो हमें रेडिएशंस रिसीव होती हैं लिविंग थिंग्स को या अर्थ को, ये रेडिएशंस जो हैं वो क्या कहलाती हैं, ये कॉस्मिक रेडिएशन कहलाती हैं। इन कॉस्मिक रेडिएशन में क्या क्या चीज़ें मौजूद होती हैं? इन कॉस्मिक रेडिएशन में हमारे पास जो है वो प्रोटॉन्स होते हैं, इसी तरह जो है वो हमारे पास इसमें प्रोटॉन्स के साथ साथ जो है वो न्यूट्रॉन्स होते हैं। प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स के अलावा हमारे पास अल्फ़ा पार्टिकल्स होते हैं, अल्फ़ा पार्टिकल्स के अलावा हमारे पास हैवियर न्यूक्लियाई होते हैं। तो हमारे पास ये मुख्तलिफ तरह की जो है वो रेडिएशन जो हैं वो रिसीव होती हैं हमें हमारे आउटर एटमॉस्फेयर से। अब ये जो हमारे पास रेडिएशंस आती हैं, ये रेडिएशंस जो हैं वो क्या करती हैं, ये रेडिएशंस जो हैं वो हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर मुख्तलिफ तरह के जो पार्टिकल्स मौजूद हैं उसके साथ रिएक्ट करती हैं और रिएक्ट करने से जो है वो क्या बनता है, रिएक्ट करने से हमारे पास जो है वो सेकेंडरी रेडिएशंस जो हैं वो फॉर्म होती हैं। यानी कि एक तो ये प्राइमरी रेडिएशन है जिनको हम जो है वो कह रहे हैं कॉस्मिक रेडिएशन, जो कि आउटर स्पेस से हमें रिसीव हो रही हैं, लेकिन हमारे पास ये रेडिएशन जो है वो जब हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर मौजूद पार्टिकल्स के साथ जो है वो रिएक्ट करती हैं तो इससे फर्दर जो है वो एक शोवर यानी कि एक जो है वो लार्ज जो है वो रेडिएशन जो है वो बनाती है, जिसको हम सेकेंडरी रेडिएशन बोलते हैं। और ये जो सेकेंडरी रेडिएशन होती है, सेकेंडरी रेडिएशन में क्या मौजूद होता है, सेकेंडरी रेडिएशन में भी उसी तरह हमारे पास प्रोटॉन्स भी मौजूद होते हैं, इसी तरह हमारे पास जो है वो न्यूट्रॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स के साथ साथ हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अल्फ़ा पार्टिकल्स होते हैं, अल्फ़ा पार्टिकल्स के साथ साथ जो है वो एक्स रेज भी इसमें से जो है वो एमिट आउट होती हैं। तो इस तरह से हमारे पास जो है वो हमारी कॉस्मिक रेडिएशन जो है वो एक तो प्राइमरी होती हैं जो कि हम आउटर स्पेस से रिसीव कर रहे होते हैं, और वही जो है वो जब हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर पार्टिकल्स के साथ रिएक्ट करके फर्दर रेडिएशन बनाती है तो उनको सेकेंडरी रेडिएशन कहा जाता है। तो आज के टॉपिक में हमने नेचुरल रेडियो एक्टिविटी के बारे में डिस्कशन की और साथ ही साथ जो है वो बैकग्राउंड और कॉस्मिक रेडिएशन के हवाले से डिस्कशन की। ये नेचुरल रेडियो एक्टिविटी का जो हमारे पास फिनोमिनन है ये आपको जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर भी जो है वो पूछा जा सकता है और शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर भी, लेकिन हमारे पास ये जो बैकग्राउंड रेडिएशन और कॉस्मिक रेडिएशन है ये जो है वो अक्सर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछी जाती हैं। तो आज के लिए इतना ही students, see you next time इंशाअल्लाह, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।